और उन फ्रेंड्स का भी दिल से शुक्रिया जिन्होंने हमारे फेसबुक की सब्सक्रिप्शन ली है। Thank
जिसका हमें था इंतजार, वो घड़ी आ गई, आ गई। आप लोग भी सोच रहे होंगे मैं आज गाना क्यों गा रही हूँ स्टार्टिंग से ही। भाई अब आ गई वो घड़ी, लेकिन आज उतरने वाले कपड़े भाई खुल के कैसे, तो उसके लिए पूरा वीडियो देखिए और देखिए किस तरह से ये चिंकी पिंकी हमारे इनोसेंट इंडियंस को बना रही है बेवकूफ और लूट रही है पैसे, और पैसे जा रहे हैं कहाँ? आतंकी संगठन में। बहुत लोगों की आंखों से आज खुलने वाली है इनके झूठ की पट्टी। जय हिंद दोस्तों, welcome to my channel Ironlady Official. जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं, ये बात मैंने गलत नहीं कही थी। और थैंक यू सो मच, आप लोग बहुत जबरदस्त पार्टिसिपेशन कर रहे हैं। मेरा काम और आप लोगों का साथ, आप रिजल्ट तो देख ही रहे हैं भाई, लोग अब रोने लग गए हैं। 45% व्यूअरशिप डाउन हो गई है। बहुत बढ़िया, कीप it up. आज मैं जिस वीडियो को लेके आई हूँ ना, आज आप लोगों की आंखें फटी की फटी रह जानी है। आप सोच रहे हो क्या, फाइनली चिंकी पिंकी बहन के लॉलीपॉप्स लोगों को मैं आज फाइनली expose करने वाली हूँ। बहुत लोगों का सवाल था कि आप सिर्फ बोलते हो, आप expose नहीं करते हो, आप हमें प्रूफ दो। तो मैं अपने उन इनोसेंट इंडियन भाइयों के लिए प्रूफ लेके आई हूँ। फाइनली आज इस प्लेटफॉर्म में मैंने पूरी तरीके से expose करने वाली हूँ विथ ऑल प्रूफ्स। कहा था मैंने प्रूफ के साथ ही expose करूंगी। पहले तो ये वीडियो देखिए आप लोग, फिर हम बात करेंगे कि ये कितनी गिरी हुई चिंकी पिंकी इलीगल एक्टिविटी कर रही है और इस एक्टिविटी में फंसे कौन है, दिखाऊंगी आपको। पहले वीडियो देखते हैं, आइए।
और उन फ्रेंड्स का भी दिल से शुक्रिया जिन्होंने हमारे फेसबुक की सब्सक्रिप्शन ली है। Thank you so much. Okay, thank you so much. मुझे अभी तक नाइन स्टार मिले हैं। Thank you so much.
Thank you. और आज हमारा टारगेट है 500 स्टार कंप्लीट करने का।
Naila इतना बड़ा,
जब तक हमारे 5 या 400 स्टार कंप्लीट नहीं होंगे हमने यहाँ से जाना ही नहीं।
अच्छा ट्वेंटी कहती, ट्वेंटी फाइव कहती, मैं मान लेती, एकदम से अब बंदी फाइव हंड्रेड स्टार,
हाँ, आपको पता है हमारे 81,000 यहाँ पे फेसबुक पे हमारे फ्रेंड्स ने हमें फॉलो किया हुआ है, तो 5,000 के करीब या फाइव हंड्रेड के करीब स्टार्स तो बनता है।
हम्म फाइव हंड्रेड इतना बड़ा टास्क। मैं जरा थोड़ा ही मैं कह रही हूँ चलो ज्यादा नहीं, फिफ्टी स्टार्स मुझे मिल जाए।
इससे ये होता है इंसान को थोड़ा प्राउड होता है खुद पे कि यार हम जो कहते हैं वैसा हो जाता है।
थैंक यू, ये स्टिकर्स के लिए शुक्रिया।
हाँ, स्टिकर्स के लिए ठीक है।
हम्म
तुम बोल रहे थे कि 500 स्टार नहीं हो सकते, 200 स्टार्स हमें मिल चुके हैं।
<laughs> क्या बात है, मैं
क्योंकि ये एक टारगेट होता है ना, फेसबुक में टारगेट्स होते हैं, तो
ओ my गॉड नाइला तो मुझे हैरान कर दिया सच में। देखो
जब तक हमें स्टार्स मिलेंगे तब तक हम लाइव मतलब कि थोड़ा हमें मुश्किल होगा ना।
टू हंड्रेड स्टार, मैं मैं फिर मैं बहुत छोटा सोचती हूँ।
हाँ।
तो ये चिंकी पिंकी फेसबुक लाइव में आके और भिखमंगों की तरह भीख मांग रहे हैं। अब मुझे उन ऑडियंस से बात करनी है, सारे हमारे इंडियन ऑडियंस जिनको ये बात बता दूं मैं बहुत क्लियरली कि पाकिस्तान में सुपर चैट, सुपर thanks और ये इस तरह से फेसबुक पे पैसे वैसे मांगना बिल्कुल इलीगल है, बिल्कुल बिल्कुल इलीगल है, बट ये मांग रहे हैं। पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट आपको मैं ये भी चीज बता दूं, जैसे मैंने पिछले बार भी वो थी ना सवेरा पाशा, और उसके जैसे कुछ लोगों को मैंने expose किया है, मैंने उनकी रियलिटी दिखाई, उनका गंदा चेहरा दिखाया। मैं आपको बता दूं लोकेशन से इशू नहीं होता, लोकेशन ये बदली भी जाती है, बट ये लोग, आपको पता है ये लोग क्या करते हैं, ये लोग अपना चैनल अपने नाम पे तो स्टार्ट करते हैं, पर मोनेटाइजेशन वो किसी और के नाम पे बनाते हैं। जी, किसी और के नाम पे मोनेटाइजेशन करवाते हैं। और मैं आपको बता दूं कि जो आप इनको सुपर चैट, सुपर thanks या इनका पेमेंट्स आता है, ये वाया अगर इंडिया से जा रहा है तो ये वाया दुबई होते हुए इन तक पहुंचता है इनके दल्लों के थ्रू। अब इनके दलालों पे आते हैं हम, तो इनके दो फेसबुक आईडीज हैं। पहला फेसबुक आईडी ये है, जैसे मैं आपको दिखा रही हूँ, देख लीजिए। सेकंड फेसबुक आईडी ये है, देख लिया आप लोगों ने दोनों फेसबुक। अब आप ये भी देखो कि इनके दलाल कहां कहां से ये पेजेस को ऑपरेट कर रहे हैं। चेक आउट this, मैं स्लो लेके जा रही हूँ वीडियो, बट आप लोग अच्छे से देखिए, पढ़िए। दिख रहा है आपको? सी, अब आप लोगों ने देख लिया इनके पेजेस इंडिया में भी इनके दलाल बैठे हैं, दुबई में तो इनके दल्ले हैं ही हैं, चिंकी पिंकीज के दलाल इंडिया में भी हैं जो इनका फेसबुक ऑपरेट कर रहे हैं। इन लोगों ने इस पूरे यूट्यूब को धंधा बना के रखा है। एक्चुअली इनका धंधा चल रहा है, दलालों के थ्रू इनका धंधा चल रहा है। जहां पर ये चीजें इलीगल है, बैन है, ये पैसे कैसे मांग सकती हैं? मुझे काम करने से इशू नहीं है, आप काम कीजिए यूट्यूब में, आप आराम से वीडियोस बनाइए, बट आप इलीगली पैसे कैसे मांग सकती हो जब आप लोगों को ये राइट्स ही नहीं है, आप लोग का लोकेशन, आपकी कंट्री एलिजिबल ही नहीं है सुपर चैट, सुपर thanks के लिए। और हमारे इनोसेंट इंडियंस जो फंस गए हैं इस हनी ट्रैप में, जो इनका, जो उनको लग रहा है कि भाई इस मासूम चेहरे के पीछे जो इनकी षड्यंत्र ये देख नहीं पा रहे हैं, ये सुपर चैट सुपर thanks देते हैं, दांत दिखा दिखा के पाँच सौ करना है, ये करना है, इनके बाप का माल है जो हिंदुस्तान से जा रहा है। ये स्क्रीनशॉट बहुत जरूरी है देखना आप लोगों को। देखिए मुझे टारगेट पूरा करना है, दिख रहा है आप लोगों को? तो मैं ये पूछना चाहती हूँ चिंकी पिंकी, किसके लिए टारगेट पूरा करना है? आपके हाफिज सईद साहब के लिए या आपके दलालों के लिए, या आपको अपना धंधा चलाने के लिए आपको अपने टारगेट्स पूरे करने हैं? तो मैडम आप लोगों की तशरीफ में कोई गुस्ताखी तो नहीं हो गई हमसे, हैं?
तुम्हारे बाप का माल है जो तुम इतना मुंह खोल के मांगती हो और हमारे इंडियंस को तुम बेवकूफ समझती हो। तुम्हें क्या लगा कि तुम फेसबुक में जाके पैसे मांगोगे, सुपर चैट करोगे तो मुझे नहीं पता चलेगा? मैं तो वहां से भी तुम्हें उखाड़ के फेंकूंगी। तुम्हें क्या लगता है, ना बैन करवाया ना तुम्हारे चैनल्स बंद कराए तो मेरा नाम भी आयरन लेडी नहीं। अभी तो 48 47% क्या तुम्हारे, अभी कुछ नहीं, अभी जीरो परसेंटेज में भी आओगे बेटा, अभी तुम देखो। और दूसरी चीज, ठग, ये ऐसे ही नहीं ठग रहे हैं कि सुपर चैट ले लिया, सुपर thanks ले लिया, हाँ जी पैसे भेज दो। और देखो इन लोगों के और कारनामे देखो, दिख रहा है आपको ये स्क्रीनशॉट? देखिए किस तरह से इनको स्टार्स दिए गए हैं, किस तरह से, और ये सारे पैसे इंडिया से जा रहे हैं। शॉकिंग न्यूज है बट ये रियलिटी है, ये सारे पैसे इंडियन से जा रहे हैं। और सब्सक्रिप्शन देखिए, कम से कम एक पैसा कम, मतलब एक रुपया कम, ढाई सौ रुपया पर सब्सक्रिप्शन ये दे रही है। तो बहन की लॉलीपॉप्स, तुम लोग जो ये ढाई सौ रुपया पर सब्सक्रिप्शन दे रही हो इंटू एटी वन थाउजेंड सब्सक्राइबर्स, अब आप इंडियंस कैलकुलेट कीजिए कि इनको कितना पैसा आता है। एक स्क्रीनशॉट और दिखाना चाहूंगी, ये देखिए, मुंतहा एक कश्मीरी इंडियन लड़की है, ये उसके बारे में बात कर रही है। उसने लिखा है वो पेड इंटरव्यू करती है। तो जो ये इतना पैसा ये कमाते हैं, इनको लगता है सब इनको पैसे दें, बट ये किसी को पैसे ना दें। तो किसी लड़की के इमेज को ये किस तरह से खराब करते हैं कि ये पेड इंटरव्यू लेते हैं। क्यों वो कमा खा नहीं सकती? वो तो इंडियन है, इनको बड़ी दिक्कत होती है उन चीजों से। सीधा लिखा है पेड। तो ये जो सब्सक्राइबर को बेच रही है अपना, जो भी बेच रही है ढाई सौ रुपए में, तो ये क्या कर रही है, कोई बता सकता है? आपको बता दूं, मेरे जितने इंडियन ऑडियंस इस वक्त मुझे देख रहे हैं, मैंने कहा था इनको expose करूंगी, इतना नंगा करूंगी कि अब इनको मुंह छुपाना मुश्किल होगा। अब ये वक्त आ गया है, अब ये मुंह छुपाते ही फिरेंगे, क्योंकि आगे तो अभी बहुत कुछ बाकी है। मतलब तुम लोगों ने सोच लिया कि हमें तो पता ही नहीं चलेगा, इंडियन ऑडियंस तो बेवकूफ है, इंडियन ऑडियंस तो चूतिया है, हम लोग तो कुछ जानते ही नहीं, हम तो जंगल से आए हुए हैं, राइट? सुनो, तुम्हारे बाप बैठे हुए हैं यहाँ पर, समझ में आया? इनोसेंसी का फायदा मत उठाओ, इंडियन ऑडियंस के इनोसेंसी का फायदा मत उठाओ, ठीक है? और हम इसीलिए तो हैं इनके बीच, अपने इंडियन ऑडियंस को अवेयर करने के लिए हमने ये चैनल बनाया है कि तुम जैसे लोगों को expose कर सके, तुम्हारी रियलिटी दिखा सके ऑन अ रियल ग्राउंड कि तुम लोग आखिर हो क्या दोनों बहनें। तीसरी भी है ना, वैसे तो तुम दोनों को ही पहले अभी पकड़ा जाए। तो दोस्तों ये तो आप लोगों ने देख लिया कि इन लोगों का असली चेहरा क्या है, ये किस तरह से लोगों को बेवकूफ बना के सुपर चैट लेते हैं, सुपर thanks लेते हैं, फाइव स्टार होटल्स में जाके ये खाना खाते हैं। लेकिन पाकिस्तानी हिंदुओं के लिए अगर हम इनसे सपोर्ट के लिए बोले या पाकिस्तानी हिंदुओं के लिए हम इनकी रियलिटी मांगे तो इन लोगों को मिर्ची लगती है और ये कभी कुछ नहीं बोलते। तो हाफिज सईद की ये र...
अभी बोल दूंगी तो इशू हो जाएगा ना, तो आप समझ ही गए होंगे कि ये पैसे कहाँ जा रहे हैं। तो स्टॉप गिविंग देम मनी। हमारे इंडिया से अब पैसा नहीं जाएगा उस आतंकी देश को, उस संगठन को जहां पर आतंकवाद फैलता है, बढ़ाते हैं, पालते हैं और उसके बाद हमारे जवान शहीद होते हैं, हमारे देशों में हमला होता है और हमारे घर के लड़के जाते हैं। तो please stop to see their channels, बंद कर दीजिए। अब इन लोगों की रियलिटी आप देख चुके हैं। अभी अभी खत्म नहीं हुआ है, खत्म नहीं हुआ, रुकिए, अभी एक वीडियो और बाकी है जो इनका असली चेहरा दिखाएगा कि ये इंडियन ऑडियंस के बारे में क्या सोचते हैं। आप लोगों को बहुत मोहब्बत है ना इन लोगों से, तो कुछ इंडियन ऑडियंस जो इनसे मोहब्बत करते हैं, देखिए ये आप लोगों से कितना मोहब्बत करती है। आइए एक वीडियो देखते हैं, उसमें इसने अपनी मोहब्बत झलकाई है आप लोगों के लिए।
और मैं सोशल मीडिया की लाइफ की बात करूं, कुछ लोगों का ग्रुप होता है, करना करना उन्होंने कुछ नहीं होता, हर एक के कमेंट्स बॉक्स में जाके नेगेटिविटी फेंकते हैं।
हम्म, जो ऐसे करते हैं।
और कभी मुझे भी इस तरह की हेट मिलती है, मैं जाके उनकी आईडी चेक करती हूँ, फिर मैं कहती हूँ यार क्या गुस्सा मैं इस पे करूँ।
हम्म,
एक दो इस बंदे के फॉलोअर बेचारे अपने घर की भड़ास मेरे ऊपर निकाला, चलो खैर है जाने दो। लेकिन उसके साथ साथ आप अगर बात फैक्ट्स पे करोगे ना, आपका आपके वो बात समझेंगे भी।
समझ आती है।
अगर एक बॉक्स में 2000 मैसेजेस पड़े हैं, कभी मत ये समझे कि वो पढ़े ही जाते हैं, वो पढ़े जाते हैं, क्योंकि अगर मैं पढ़ती हूँ तो हर बंदा ही पढ़ता होगा।
हाँ, पढ़े जाते हैं, हाँ, तो सभी पढ़ता है।
लेकिन लोगों का मानना ये है कि वो अगले बंदे को समझते हैं कि वो वो करे जो हमें पसंद है, तो ऐसे नहीं हो सकता। अगर एक बंदा सोशल प्लेटफॉर्म को यूज कर रहा है, it doesn't mean कि वो वही चीज करेगा जो आपके माइंड में है। वो क्यों वो नहीं कर सकता जो वो चाहता है। आपको देखना है आप देखो, आपको नहीं देखना तो आप चुप करके निकल जाओ, ठीक है ना। एक नहीं तो वो हजार आएंगे, लेकिन ट्रोल करना बंद करें, क्योंकि इससे बहुत से लोग जो है मुझे लगता है कि वो दिमागी मरीज बन जाते हैं।
हम्म।
क्योंकि
मुबारक हो, मुबारक हो, मुबारक हो। अब ये इंडियन ऑडियंस को मेंटल भी बोल रही है, दिमागी मरीज भी बोल रही है और कह रही है एक आते हैं तो एक जाता है तो हजार आते हैं। अब चिंकी पिंकी का घमंड देखिए, ये घमंड इन लोगों को किसने दिया? सही पकड़े हैं, आप ही लोगों ने दिया है। तो इंडिया में बैठ के जब मैं ये चीखे फाड़ फाड़ के कहती हूँ कि अनसब्सक्राइब करो, व्यूअरशिप मत दो, मत दो, आप मुझे उल्टा कहते हो कि आपको चिढ़ लगती है, आप क्यों उनके पीछे पड़े हो। तो मेरी बस इतनी सी गलती है जो आपके हिसाब से है कि मैं इनके पीछे पड़ी हूँ, बट मैं इसको गलती नहीं मानती, मैं इसको अपना अवेयरनेस प्रोग्राम मानती हूँ जो मैं अपने इंडियन ऑडियंस के लिए कर रही हूँ, उन इनोसेंट इंडियन ऑडियंस के लिए जो अभी तक इनकी हकीकत नहीं जानते थे, तो शायद आज जान चुके हैं। और देखिए इस वीडियो के बाद इन इस बंदे ने इंडियन ऑडियंस को मेंटल सिक कहा है और वो उनके जाती है प्रोफाइल में एक दो सब्सक्राइबर देखती है, फिर सोचती है कि मैं क्या गुस्सा करूं। यानी ये इंडियंस को कुछ वैल्यू नहीं देती।
वो उन, इसके नजर में वो लोग सिर्फ मेंटल सिक हैं, यानी इंडियंस इतने वेले बैठे हैं जो सिर्फ और सिर्फ इनके पीछे पड़े हुए हैं इनके हिसाब से। तो इन्होंने कहा है देखना है देखो, नहीं तो चुप करके निकलो। इस एटीट्यूड के साथ जहां ये ठग भी रहे हैं इंडियन ऑडियंस को, इंडियन ऑडियंस से कमा भी रहे हैं, लाते भी मार रहे हैं और गाली गलौज भी कर रहे हैं और आपको मेंटल सिक भी बोल रहे हैं। तो क्या कहना चाहोगे आप इसके बारे में? कुछ कमेंट्स हम देख लेते हैं, इस वीडियो के भी कुछ कमेंट्स हैं, पढ़िए या मैं आपको पढ़ के सुना देती हूँ। करण सिंह कहते हैं, शैला मोहतरमा कभी आपके भी जीरो फॉलोवर थे, अब हम लोगों को मेंटल बोल के मजाक ना बनाओ। As your viewers, as your viewer हम तो लॉजिक क्वेश्चन पूछ रहे हैं, आप जवाब क्यों नहीं दे रही हैं? आपने बोला था कि आपके 30% ऑडियंस पाकिस्तान से हैं, पर हमने आज तक कोई पाकिस्तानी कमेंट सेक्शन में ना ही मिला। आप अपने चैनल की डेमोग्राफी चैट, कम्युनिटी पोस्ट या इंस्टाग्राम पर शो कर दो ताकि हमारा आप पर ट्रस्ट बना रहे। आप हम हमें गलत और फेक इन्फो नहीं दोगी। पहला करण सिंह। ऐश्वर्या कहती हैं, शैला ये क्या बयान है, शैला ये क्या बयान है, एक जाता है हजार आते हैं, जानती हो ऐसे लड़की को क्या कहते हैं, साली तुम्हारी सोच ही घटिया है। नबी नोबिता कहती हैं, शैला दीदी आपके 99% सब्सक्राइबर के एक दो ही फॉलोवर है, उनको आप बोल रही हो कि वो मेंटल है, एक जाएगा तो हजार आएंगे, कहीं उन 98% सेंटिमेंटल हर्ट हो गया ना तो आप भी वापस एक दो सब्सक्राइबर वाली बन जाओगी। बताओ, मुंह पे बंदी बोल रही है कि मुझे लगता है वो मेंटल हो चुके। अगर हमारा कोई इंडियन ऑडियंस उनसे सही बात पूछता है, उनसे फैक्ट पूछता है, तो वो उनके नज़र में मेंटल है। एक इंडियन यूट्यूबर आपको चिल्ला चिल्ला के कहती है कि इनको बाइकआउट करो, इनका व्यूअरशिप खत्म करो, आप इधर नहीं सुन रहे हो, आप उधर सुन रहे हो, और उसके बदले आपको क्या मिल रहा है? एक जा रहा है तो इनके पास तो हजार आ रहा है। ये इनका घमंड है और घमंड देने वाला कोई और नहीं, हमारे इनोसेंट इंडियंस है। लेकिन इनको क्या लगा मैं इनका पीछा छोड़ दूंगी? मैं फेसबुक में भी इनकी बत्ती गुल करूंगी, मैं इनका हर वो सोशल मीडिया पे जाऊंगी जहां पर ये लोगों को बेवकूफ बना रहे हैं, मैं इनकी वहां उखाड़ के आऊंगी, मैं चुप नहीं बैठूंगी। इनके जो दलाल दल्ले हैं ना, जो उनको बड़ा बिजनेस दिला रहे हैं, बड़े बड़े व्यूअरशिप और इंडियन ऑडियंस को जोड़ रहे हैं, इनको तो जड़ से उखाड़ूंगी। और रही बात आप लोगों की, तो मैं अपने इनोसेंट इंडियंस को जितना अवेयरनेस वीडियोस या इन्फो दे सकती हूँ मैं लेके आते रहूंगी। और एक बात जान लो आप लोग, आज जिस तरह से मैंने इन लोगों का पर्दा फाश किया है, ये लड़कियां, ये दोनों चिंकी पिंकी आप लोगों का बहुत बड़ा उल्लू काट रही है। क्या मतलब आपके पैसे उन लोगों को जा रहे हैं जिनको जिनको तो जाना भी नहीं चाहिए। देखो जी, सिंपल सी बात है, पाकिस्तान में प्रेम का फूल नहीं खिलता है, पाकिस्तान में मोहब्बत की शरबत नहीं मिलती, वहां मिलती है आतंकवाद की गोली, और वो गोली दी जाती है हमारे जवानों को। इन लोगों को जो आप पैसे देते हो उसका उपयोग, उसका यूज अगेंस्ट आवर आर्मी होता है, हमारी आर्मी को तोड़ने के लिए, हमारे देश को तोड़ने के लिए होता है। अब ये आपके ऊपर है, आपकी सद्बुद्धि के ऊपर है। इतना कुछ देखने के बाद क्या आप आज भी इन चिंकी पिंकी के चैनल्स को देखना पसंद करोगे या इन्हें एक झटके में तोड़ोगे? अब ये आपके विवेक पे है कि आपको अपना देश प्यारा है या इनके चैनल्स प्यारे हैं जो कह रही है कि आप मेंटल हो, आपका दिमाग स्टेबल नहीं है, आप मेंटल हो, क्योंकि आप इनसे राइट क्वेश्चन पूछते हो। इस बार मैं आपको रिक्वेस्ट नहीं करूंगी, इस बार मैं आपसे कहूंगी कि अगर इतना कुछ देखने के बाद भी ना आत्मा आपकी जिंदा है और जागी है, थोड़ा भी इस क्लियरेंस प्रूफ के बाद भी, तो आप एक काम करो, इन्हें इमीडिएट ब्लॉक करो, इमीडिएट इनका व्यूअरशिप खत्म करो, एक रुपये अपने देश से दूसरे देश में मत जाने दो, और खासकर इस देश में जो देश हमारे देश के खिलाफ खड़ा होता है। तो दोस्तों आज का मेरा expose वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताना, मैंने सारे प्रूफ्स दिए हैं, इसलिए क्वेश्चन से पहले मेरा ये वीडियो ज़रूर देखो, पूरा देखो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो और इतना ज़्यादा शेयर करो कि इनकी फट जाए, इनकी और इनके दल्लों की, जो दलाल बैठे हैं इनके दुबई में और हिंदुस्तान में। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अभी तो सीरीज स्टार्ट हुआ है, अभी देखते जाओ क्या क्या होता है। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जय हिंद, जय भारत।